हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. तो दोस्तों, आज हम आपके लिए रीजनिंग में एक टाइप के बारह क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो आपके आने वाले railway exam में तीन से चार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक और इसे बनाने का रूल नंबर एक। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ एक छः तेरह बाईस तैंतीस और वाट के स्थान पर क्या आएगा यह बताना है। तो इसको बनाने के लिए क्या करना होता है, इस दोनों के बीच में कितना ऐड किया गया है, प्लस फाइव, छः और तेरह के बीच में कितना ऐड किया गया है, प्लस सेवन, तेरह और बाईस के बीच में कितना ऐड किया गया है, प्लस नाइन, बाईस और तैंतीस के बीच में कितना ऐड किया गया है, ग्यारह। तो दोस्तों तैंतीस के बाद कितना ऐड किया जाएगा, तो पाँच सात नौ ग्यारह गया है, तो इसका मतलब दोस्तों ऐड किया जाएगा तेरह। तो दोस्तों आंसर होगा तैंतीस में तेरह को ऐड कर देते हैं, छः और चार, यानी आंसर छियालीस, रूल नंबर फर्स्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं और रूल नंबर दो को जानते हैं। तो क्वेश्चन दिया हुआ है छः ग्यारह इक्कीस छत्तीस छप्पन और वाट के स्थान पे क्या आएगा यह बताना है। तो देखिए छः और ग्यारह के बीच में कितना ऐड किया गया है, प्लस पाँच, ग्यारह और इक्कीस के बीच में प्लस दस, इक्कीस और छत्तीस के बीच में प्लस पंद्रह और छत्तीस और छप्पन के बीच में प्लस बीस। तो दोस्तों छप्पन के बाद कितना ऐड किया जाएगा, पाँच दस पंद्रह बीस का ऐड आ रहा है, यानी दोस्तों यहाँ प्लस पच्चीस को ऐड किया जाएगा, यानी छप्पन और पच्चीस वन एट, यानी दोस्तों इसका आंसर आएगा इक्यासी। चलिए रूल थ्री देखते हैं, question three rule number three. तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ है दो तीन पाँच सात ग्यारह वाट, उसके बाद सत्रह, वाट के स्थान पे क्या आएगा यह बताना है।
तो दोस्तों इसको बनाने के लिए आपको समझना पड़ेगा इस टाइप में सम, विषम, अभाज्य और ये सभी संख्या को आपको जाननी होगी। तो दोस्तों यहाँ दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह वाट और सत्रह क्या है, ऐसी संख्या जो अपने आप और एक से विभाजित होती है उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर क्या आएगा? तो इसका आंसर तेरह होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। तो क्वेश्चन दिया हुआ है बीस, उन्नीस, सत्रह वाट के स्थान पे बताना है, उसके बाद दस और उसके बाद पाँच दिया है। तो इस दोनों के बीच में कितना माइनस हुआ है? माइनस वन। इसकी दोनों के बीच में माइनस टू। उसके बाद इस दोनों के बीच में कितना आएगा, इसको खाली कर रख देते हैं। उसके बाद दस और पाँच के बीच में कितना आया है, माइनस पाँच। तो दोस्तों यहाँ चल रही है एक, दो, उसके बाद यहाँ माइनस तीन कर लेते हैं तो यहाँ आ जाएगा चौदह, उसके बाद माइनस चार करते हैं तो आ जाता है दस। यानी दोस्तों यहाँ आपका आंसर क्या होगा, आंसर होगा चौदह, रूल नंबर चार। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव और रूल नंबर फाइव, इसको दोस्तों कैसे बनाएंगे, ये दोस्तों आसान है। इसको बनाने के लिए कुछ नहीं, एक का स्क्वायर एक, दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, पाँच का स्क्वायर पच्चीस। तो दोस्तों छः का स्क्वायर निकालना है, इसका आंसर होगा छत्तीस। चलिए क्वेश्चन नंबर छः को देखते हैं। क्वेश्चन छः दिया हुआ है ग्यारह, सत्ताईस, इक्यावन, तिरासी, वाट के स्थान पर क्या आएगा, उसके बाद एक सौ इकहत्तर। तो इस सभी को बनाने के लिए स्क्वायर, क्यूब, इन सभी बातों को ध्यान रखना होगा। तो दोस्तों यहाँ दिया हुआ है ग्यारह, तो इसको तोड़े तीन का स्क्वायर प्लस दो प्लस दो तो हो जाती है नौ प्लस दो ग्यारह। फिर दोस्तों पाँच का स्क्वायर पच्चीस प्लस दो, ठीक। उसके बाद सात का स्क्वायर प्लस दो उनचास प्लस दो इक्यावन। उसके बाद नौ का स्क्वायर प्लस दो इक्यासी प्लस दो तिरासी। उसी प्रकार दोस्तों तीन पाँच सात नौ आ रही है, उसके बाद क्या आएगा ग्यारह का स्क्वायर प्लस दो, तो हो जाएगा एक सौ इक्कीस प्लस दो यानी एक सौ तेईस आपका आंसर होगा। तो दोस्तों इन सभी टाइप को क्वेश्चन को हल करने के लिए आपको स्क्वायर एक से तीस तक और क्यूब एक से बीस तक याद होनी ज़रूरी है। तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन सेवन और रूल सेवन। तो दोस्तों दिया हुआ है पाँच ग्यारह इक्कीस तैंतालीस पचासी और वाट के स्थान पे क्या आएगा इसको बताना है। तो इस, इसको बनाने के लिए क्या करना होगा, तो यहाँ लॉजिक है कि पाँच को गुना करेंगे दो से, उसके बाद प्लस वन ऐड करेंगे, यानी पाँच गुना दो प्लस वन आ जाता है ग्यारह। फिर दोस्तों ग्यारह गुना दो बाईस, उसके बाद माइनस वन आती है, ठीक है। उसके बाद इक्कीस गुना दो फिर प्लस वन आ करते हैं तो आ जाता है फोर्टी थ्री। उसके बाद तैंतालीस गुना दो तैंतालीस गुना दो कितना हो जाएगा, उसके बाद माइनस वन करेंगे। यानी दोस्तों एक बार प्लस एड कर रहे हैं और एक बार माइनस, एक बार प्लस एक बार माइनस, तो क्या होगा पचासी गुना दो यहाँ प्लस वन होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ इकहत्तर, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। तो क्वेश्चन एट दिया हुआ है थ्री सेवन पंद्रह इकतीस और तिरसठ और वाट का निकालना है, वाट के स्थान पे क्या आएगा।
तो दोस्तों लॉजिक जो पहले वाली थी उसी के टाइप का है ये भी क्वेश्चन। तो तीन गुना दो प्लस वन करेंगे तो आ जाएगा सेवन। उसके बाद सात गुना दो प्लस वन पंद्रह, पंद्रह गुना दो तीस प्लस वन एक इकतीस। उसके बाद इकतीस गुना दो बासठ प्लस एक तिरसठ। इसी टाइप के तिरसठ गुना दो प्लस एक आ जाती है एक सौ सत्ताईस। ठीक है, चलिए next question, question number nine. तो दिया हुआ है फाइव नाइन यानी पाँच नौ सत्रह उनतीस पैंतालीस और वाट के स्थान पर क्या आएगा इसको बताना है। तो दोस्तों देखें पाँच और नौ के बीच में कितने का प्लस किया गया है, चार का। नाइन और सेवेंटी के बीच में प्लस आठ। ठीक है, उसके बाद सत्रह और उनतीस के बीच में कितना किया गया है, प्लस बारह। उनतीस और पैंतालीस के बीच में प्लस सोलह। ठीक है, चार आठ बारह सोलह। उसके बाद क्या होगा, पैंतालीस में कितना ऐड करना पड़ेगा, प्लस बीस, तभी आपका आंसर मिलेगा। तो पैंतालीस में बीस को ऐड करते हैं फाइव सिक्स, यानी क्वेश्चन का आंसर होगा सिक्सटी फाइव यानी पैंसठ। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर दस को देखते हैं। दिया हुआ है दो पाँच नौ वाट बीस और सत्ताईस। तो देखें दो और पाँच के बीच में कितना ऐड किया गया है, प्लस तीन। पाँच और नौ के बीच में प्लस चार। ठीक है, उसके बाद बीस और सत्ताईस के बीच में देख लेते हैं तो प्लस सात, यानी दोस्तों नौ और वाट के बीच में कितना आएगा, पाँच।
ठीक है, तो अगर पाँच ऐड करते हैं तो आ जाता है यहाँ चौदह, फिर प्लस ऐड कर देते हैं छः तो आ जाता है बीस, यानी दोस्तों इसके बीच में बीस आ जाता है, यानी दोस्तों इसका आंसर होगा चौदह। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों ग्यारह नंबर में दिया हुआ एक नौ सत्रह तैंतीस उनचास तिहत्तर और वाट के स्थान पर क्या आएगा यह बताना है। तो देखिए एक और नौ कितना का अंत ऐड किया गया है इसमें, प्लस एट, नाइन और सेवेंटी में प्लस एट। ठीक है, उसके बाद देखिए सत्रह और तैंतीस में प्लस सोलह को ऐड किया गया है, तैंतीस और उनचास में भी प्लस सोलह को ऐड किया गया है। उसके बाद उनचास और तिहत्तर में कितना किया गया है, प्लस चौबीस, यानी दोस्तों दो बार एट एट प्लस किया गया है, दो बार सिक्सटी सिक्सटी एट किया गया है, उसके बाद प्लस चौबीस किया गया है, यानी दोस्तों फिर से आपको प्लस चौबीस करना है, यानी तिहत्तर में एट चौबीस करना है, सेवन, उसके बाद नाइन, यानी आंसर ये होगा नाइन्टी सेवन। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन दिया हुआ तीन नौ सत्ताईस इक्यासी। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, यह तो क्वेश्चन आसान है। तीन को तीन से गुना किया गया है, नौ हो गया। नाइन को तीन से गुना किया गया, सत्ताईस हो गया। सत्ताईस से तीन को गुना किया गया, इक्यासी हो गया। और इक्यासी को फिर तीन से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ तैंतालीस। ठीक है, तो दोस्तों आप इसी सभी टाइप से क्वेश्चन आपको railway exam में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों रीजनिंग में यह है कि आपको जितना टाइम बचत करनी हो बचत कर ले, इससे आपको दूसरे क्वेश्चन में आपको बहुत ही मदद मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thank you watching for video.